Srushti yes thank you okay तो Pipe and Cistern में क्या होता है कि जो हमारा लॉजिक हमने टाइम एंड वर्क पे यूज किया था वही हम इसमें यूज करते हैं। जैसे कि आपको Pipe और Cistern मतलब एक टंकी, ठीक है। तो सिस्टर्न मतलब डर मत जाना कि ये क्या है, टंकी होती है। तो सपोज एक ऐसी टंकी है और ऐसे Pipe लगे सपोज, ठीक है, यहाँ से इधर पानी अंदर जा रहा है तो इसको कहा है Pipe ए, इधर से भी एक Pipe लगा है, इधर से भी पानी अंदर जा रहा है, इसको है नाम है Pipe बी। तो आपको कहा जाएगा कि Pipe ए इस टंकी को 10 घंटे में भरता है और ये 20 घंटे में भरता है। फिर आपको पूछा जाएगा कि दोनों मिलके एक साथ अगर भरेंगे, ठीक है, इधर से भी पानी आएगा और इधर से भी पानी आएगा, तो दोनों मिलके कितने घंटे में इस टंकी को भरेंगे, ठीक है। ये एक आपकी एक कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती कि सेम टंकी है, ठीक है, अब यहाँ से एक Pipe लगा है, इसमें कभी-कभी आपको तीन Pipe का भी कंडीशन दिया जाएगा, इधर से दो लगेंगे ऐसे, ठीक है। तो सेम लॉजिक है। अभी ये दो लोगों का है तो दो लोग काम करते हैं ना, जैसे कि ए 20 दिन में काम करता है, बी 30 दिन में काम करता है, दोनों मिलके करेंगे तो कितने दिनों में करेंगे, तो सेम लॉजिक हम यहाँ पे यूज करेंगे। दूसरा कंडीशन आप, आपका ऐसा होगा कि यहाँ पे एक Pipe लगा है, Pipe ए, राइट, ये इस टंकी को अकेला आपको कहा जाएगा कि 20 आवर में भरता है, और दूसरा Pipe यहाँ पे लगा है ऐसा जिसका कि नाम है बी, वो क्या करता है, ये टंकी को पूरा खाली करता है 30 घंटे में, 30 आवर में। तो आपको पूछा जाएगा कि, कि ये दोनों मिलके अगर चालू है, है ना, इधर से भी पानी आ रहा है और इधर से भी बाहर आ रहा है, तो आपको पूछा जाएगा कि ये टंकी भरने के लिए टोटल कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं फ्रेंड्स कि आपको मान लीजिए ऐसा दिया है, दो Pipe है, एक है ए, ये इसको 10 घंटे में भरता है, और दूसरा है बी, ये इसको 20 घंटे में भरता है। फिर आपको पूछा गया कि दोनों मिलके इस टंकी को कितना भर, कितने समय में इसको पूरा भर देंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, दोनों का जो हम एलसीएम निकालते थे, ए इसको 10 आवर में भरता है, बी इसको 20 आवर्स में भरता है, तो दोनों का एलसीएम कितना आएगा, 20, राइट, है ना। तो अब ये जो 20 आया ये क्या हो गया, इस टंकी का कैपेसिटी, मतलब आप समझोगे कि इस टंकी में टोटल पानी कितना बैठेगा यहाँ तक, ये हो गया आपका 20 लीटर, ठीक है। मतलब इन दोनों को मिलके टोटल कितना पानी इस टंकी में डालना है, 20 लीटर। तो यहाँ पे हम टाइम एंड वर्क में क्या इसको क्या कंसिडर करते थे, टोटल वर्क।
अभी एक आप इसको देखोगे तो पानी भरना भी क्या है, एक वर्क ही है इसका, है ना। पानी भरे या जमीन खोदे या फिर दूसरा कोई भी काम करे, तो ये क्या है, एक, एक किस्म का एक वर्क ही है ना। तो सेम, तो यहाँ पे हम, लेकिन आपके अंडरस्टैंडिंग इसको हम कंसिडर करेंगे ये जो यहाँ पे आपका एलसीएम आता है, ये क्या होगा आपका, ये होगा आपका टोटल इस टंकी का कैपेसिटी, ठीक है। फिर आपको क्या दिया है कि ये 20 लीटर पानी भरने के लिए जो ए है इसको 10 घंटे लगते हैं। फिर आप मुझे बताइए कि एक घंटे में Pipe ए इस टंकी में कितना पानी डालेगा, तो कैसे निकालोगे आप, 20 बाय 10, तो कितना आएगा, 2 लीटर पर आवर। मतलब Pipe ए क्या करता है, 2 लीटर एक घंटे में पानी अंदर यहाँ पे डालता है। और Pipe बी कितना करेगा, ये जो 20 है इसको इससे डिवाइड कीजिए तो ये कितना आएगा, 1 लीटर, बराबर। तो, तो Pipe ए आपका 2 लीटर पानी डाल रहा है और Pipe बी 1 लीटर। फिर दोनों ए और बी मिलके एक घंटे में कितना पानी डालेंगे अंदर, दोनों का, ए डालता है 2 लीटर, बी डालता है 1 लीटर, तो ये कितना जाएगा, दोनों मिलके 3 लीटर पानी डालेंगे एक घंटे में। फिर आपको क्या पूछा है कि आपका ये टोटल टंकी भरने के लिए कितना टाइम लगेगा, तो आप क्या करोगे, टोटल टाइम आपको यहाँ पे पूछा है, टोटल टाइम, तो टोटल कितना वर्क है आपका, यानी टोटल वर्क यानी कितना पानी इसको भरना है, 20 लीटर, और दोनों मिलके एक घंटे में कितना भर रहे हैं, 3 लीटर, तो इसको टाइम कितना लगेगा, 6 एंड टू बाई थ्री आवर्स। और टू बाई थ्री मतलब ये सिक्स आवर और टू बाई थ्री मतलब कितना, ये होगा आपका 40 मिनट्स, ये 40 है, ठीक है, क्लियर है। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। मैं इसलिए रिपीट किया कि जो लास्ट सेशन हमारे अगर कुछ फ्रेंड्स हो गए जिन्होंने मिस किया है तो आप इसको रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो अब आज के सेशन में हम क्या सीखेंगे, आज के सेशन में हम क्या करेंगे, जैसे कि हमने टाइम एंड वर्क में जैसे कि आपको कहा था ना कि ए आपका 3 गुना एफिशिएंट है किससे, बी से। इसका मतलब क्या है कि आपका बी अगर 1 यूनिट काम करेगा तो ए कितना करेगा, 3 यूनिट। ये टाइम एंड वर्क में होता है। अगर आपको ऐसा कहा जाता कि आपका ए जो है Pipe ए, अभी Pipe and Cistern के बारे में बात करेंगे, Pipe ए आपका क्या गुना करता है, 3 गुना एफिशिएंट है या 3 गुना ज्यादा स्पीड से पानी भरता है, किससे, Pipe बी से। तो आप इसको क्या करोगे, तो इसको आप कैसे लोगे आप टाइम इसके इसमें, तो अगर ये ए क्या है, 3 गुना एफिशिएंट है किससे, बी से, तो बी अगर 1 लीटर पानी डाल रहा है एक घंटे में तो ए कितना डालेगा, ये डालेगा 3 लीटर, ठीक है। अगर बी अगर दो लीटर पानी डाल रहा है एक घंटे में तो ए कितना डालेगा? इसके तीन गुना, यानी कि छह लीटर। समझे? आप ऐसा लॉजिक यूज़ करोगे। क्लियर है? इस टाइप के क्वेश्चन आप आज के सेशन में सीखेंगे, ओके? तो लेट्स सी। तो ये आपका पहला क्वेश्चन है, पढ़िए क्या दिया है कि आपको दिया है यहाँ पे कि two pipes, let me check, ये आज का पहला क्वेश्चन क्या दिया है? One pipe can fill a tank three time as fast as another pipe. अब यहाँ पे क्या है, वो सेम इफिशियंसी वाला क्वेश्चन, मतलब ये जो एक Pipe है इसको आप मानिए ए और ये जो दूसरा है इसको मानिए बी। तो आपको क्या दिया है कि जो Pipe ए है ये तीन गुना फास्ट किससे भरता है, बी से। तो आपका रिलेशन क्या बन गया, A equal to three B. मतलब बी अगर आपका एक लीटर भरेगा तो आपका ए कितना भरेगा, ये भरेगा तीन लीटर, ठीक है, इसका ये मतलब है। तो आगे क्या दिया है, इफ टुगेदर टू है ये, ठीक है, two pipes can fill the tank in 36 minute, then the slower pipe alone take to fill the tank in. तो आपको यहाँ पे क्या दिया है कि अगर आपको स्टार्टिंग में दिया है कि ए आपका पहला Pipe दूसरे से तीन गुना फास्ट पानी भरता है, फिर आपको दिया है कि तो दोनों Pipe क्या करते हैं कि इस टंकी को मिलके 36 मिनट में भरते हैं। फिर आपको आगे पूछा है कि अगर जो स्लोअर Pipe होगा वो अकेला इस टंकी को कितने मिनट में भरेगा, स्लोअर यानी सेकंड वाला Pipe, ठीक है। अगर ए और बी है, एक घंटे में सिर्फ ए एक लीटर पानी भर रहा है और बी तीन लीटर पानी भर रहा है, तो दोनों में स्लो कौन सा है, ए है या बी है? दोनों में स्लो कौन सा है, ए है या बी है, बताइए। बी है, क्योंकि बी क्या करना है, गिवन टाइम में सिर्फ एक ही लीटर पानी भर रहा है और उसी टाइम में बी आपका उसके ट्रिपल पानी भर रहा है, ठीक है। तो आपको ये रिलेशन यहाँ पे दिया है, तो इसको आप जरा ट्राई कीजिए एक दो मिनट, एक बताइए कि कितना आएगा आंसर। आपको दिया है 81 मिनट, 108 मिनट, 144 मिनट एंड 192 मिनट, कितना टाइम लगेगा इसका आंसर आप ट्राई कीजिए। आया किसी का आंसर? ऑप्शन सी 144। ओके, देखिए आपको यहाँ पे क्या दिया है, मान लीजिए दो Pipe है, ए और दूसरा Pipe है बी, और आपको क्या दिया है कि जो पहला Pipe है यानी ए, ये क्या करता है, तीन गुना फास्ट भरता है, मतलब ए क्या है, तीन गुना एफिशिएंट है किससे, बी के। इसका मतलब क्या है कि आपका बी अगर एक यूनिट पानी भरेगा एक मिनट में तो ए कितना भरेगा? ये भरेगा इसके तीन गुना, यानी कि तीन यूनिट पर मिनट। ठीक है? दोनों मिलके एक मिनट में कितना भर रहे हैं? दोनों मिलके ए भर रहा है तीन और बी भर रहा है एक। तो दोनों मिलके चार लीटर पानी एक मिनट में भर रहे हैं। ओके, अभी चार मिनट एक लीटर सॉरी चार लीटर एक मिनट में पानी भर रहे हैं। तो ऐसा करके उनको टंकी भरने के लिए कितना टाइम लग रहा है? थर्टी सिक्स मिनट। यानी कि यहाँ पे आप इसका यूज़ करके टोटल कैपेसिटी निकाल सकते हो। ये कैपेसिटी मतलब कि ये जो आपका टंकी आएगा, इसमें टोटल पानी कितना बैठेगा, ये आप निकालोगे। कैसे? कि एक मिनट में वो कितना भरते हैं? चार लीटर। और पूरा टंकी भरने के लिए इसको कितना मिनट लगता है? थर्टी सिक्स मिनट। तो कितना पानी जाएगा टोटल थर्टी सिक्स मिनट में? एक मिनट में चार लीटर जाता है तो थर्टी सिक्स मिनट में कितना जाएगा? ये आपका जाएगा ठीक है आ, इसको फोर और ये हंड्रेड एंड फोर्टी फोर है ना? तो आपको यहाँ पे क्या पूछा है? आपको यहाँ पे पूछा है कि स्लोअर Pipe जो होगा उसको अभी यहाँ पे आपको क्या पूछा है? Slower pipe alone take to fill the tank in, कि मतलब आपको पूछा है कि जो स्लोअर Pipe है वो पूरा टंकी भरने के लिए कितना टाइम लेगा। अभी पूरा टंकी भरना है तो अंदर इस टंकी में कितना पानी जाना चाहिए? इतना, ठीक है। और अभी ये जो स्लोअर Pipe है, दोनों में स्लोअर कौन सा है? बी। तो स्लोअर एक मिनट में कितना पानी डालता है? क्या एक यूनिट, एक यूनिट यानी एक लीटर डालता है। तो 144 डालने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा? तो यहाँ पे निकालते हैं हम total time for pipe B. Total पानी बी को अगर टंकी भरना है तो कितना डालना है? 144 लीटर। और बी एक मिनट में कितना डालता है? एक लीटर। तो 144 डालने के लिए कितना टाइम लगेगा? 144 डिवाइडेड बाय वन, तो इसको टोटल टाइम लगेगा 145 मिनट। तो इतने टाइम में ये टंकी भर देगा। तो ये ऑप्शन कहाँ पे है आपका? ऑप्शन थर्ड, ठीक है, थर्ड ऑप्शन में है। तो यहाँ पे आपके तीन स्टेप थे। आपको पहले तो ये जो रिलेशन दिया है इसको आपको फाइंड आउट करना था। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आपको ये है कि अगर जितने टाइम में यानी एक मिनट में बी अगर एक यूनिट भर रहा है तो ए कितना भरेगा? तीन यूनिट। अगर लीटर में देखे तो बी एक लीटर भरेगा और ए कितना भरेगा? तीन लीटर। अभी दोनों मिलके एक मिनट में कितना भरते हैं? ए भर रहा है तीन, बी भर रहा है एक, तो दोनों मिलके एक मिनट में चार लीटर भर रहे हैं। लेकिन आपको क्वेश्चन में दिया है कि टोटल टंकी भरने के लिए दोनों को लगता है थर्टी सिक्स मिनट। तो इससे आप उस टंकी की टोटल कैपेसिटी निकाल सकते हो। कैपेसिटी मतलब उस टंकी में टोटल पानी कितना बैठेगा। तो वो कैसे निकालोगे?
एक मिनट में वो चार लीटर भरता है, तो टोटल कितना देर चल रहा है दोनों का काम? 36 मिनट। दोनों Pipe कितने देर चालू है? 36 मिनट। तो 36 मिनट में कितना पानी जाएगा? 144 लीटर। अब आपका क्वेश्चन यहाँ पे खत्म नहीं होता है। आपको क्या पूछा है कि स्लोअर Pipe यानी बी, इसको अगर इस टंकी को अकेला भरेगा तो उसको कितना टाइम लगेगा? बी एक मिनट में भरता है एक लीटर, तो 144 भरने के लिए कितना टाइम लगेगा? 144 को आपको बी की जितनी कैपेसिटी है उससे डिवाइड करना पड़ेगा। मतलब आपको अगर टाइम निकालना है तो total capacity required by divided by B से डिवाइड करो, तो आपका आता है 144 मिनट्स। I hope कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। ओके, क्लियर है फ्रेंड्स? क्वेश्चन क्लियर है आपको? रितु, प्रतीक्षा, प्रगति, पूनम, सृष्टि, तरंगिनी, यस, श्रद्धा, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूं कि इसको सिंपलेस्ट लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन करूं, बट स्टिल अगर आपको कोई दिक्कत है तो प्लीज बताइए। ये अगला क्वेश्चन है आपका, क्या है कि a tank is filled in five hours by three pipes A, B and C. एक टंकी है, मान लीजिए कि ये यहाँ पे है, इसको तीन Pipe मिलके भरते हैं, A, B and C. So आपको यहाँ पे क्या दिया है कि क्या दिया है, the pipe C is twice as fast as B. इसका मतलब क्या है, एज फास्ट एज बी मतलब जितना काम बी करता है उसके दोगुना काम सी करेगा। मतलब अगर ये दो लीटर डाल रहा है तो ये चार लीटर डालेगा, ठीक है। और आगे क्या दिया है, B is twice as fast as A, B is twice as fast as A. इसका मतलब क्या है, जितने टाइम में ए काम करेगा, अगर ए एक लीटर करेगा तो इसके ट्वाइस, ट्वाइस यानी दो गुना, तो बी कितना करेगा, दो लीटर, ठीक है। और इसका उल्टा मीनिंग क्या है कि बी अगर ट्वाइस है तो ए क्या है, इसके हाफ है, ठीक है, ये भी है, है ना। अगर मैं कह रहा हूं कि एक मिनट में क्या करता है, आ, बी, ए क्या करता है, चार चॉकलेट खाता है और बी ए के दो गुना चॉकलेट खाता है, मतलब एक मिनट में बी कितना खाएगा, आठ चॉकलेट। इसका दूसरा मतलब क्या है कि बी अगर एक मिनट में आठ चॉकलेट खा रहा है तो इसके आधा कौन खाएगा, ए, यानी ए कितना खाएगा, चार। तो दोनों का मीनिंग एक ही है, ठीक है। आप उसको इलुस्ट्रेट कैसे करते हो, अंडरस्टैंड कैसे करके लेते हो, ये आप पे डिपेंड है, ठीक है। तो ये तीनों का रिलेशन दिया है। तो आपको टाइम, सॉरी क्वेश्चन में क्या पूछा है, how much time will pipe A alone take to fill the tank. अकेला Pipe ए कितने समय में इसको भरेगा।
ठीक है, पहले तो आपको रिलेशन क्या दिया है कि आपका जो यहाँ पे क्या है, सी है, वो क्या है, twice as fast as B, मतलब सी आपका टू बी है एंड दूसरा क्या दिया है, बी आपका क्या है, टू ए है। तो आप यहाँ पे कंसिडर क्या करोगे, तीनों को कंसिडर करोगे, ए बी और सी। इसका मतलब अभी मैं कंसिडर करता हूं कि एक मिनट में ए कितना भरता है, एक लीटर पानी यहाँ पे डालता है। कितने मिनट में, यहाँ पे आवर्स की बात की है ना, तो यहाँ पे हम आवर्स लेंगे। एक घंटे में ए एक लीटर पानी भरता है, तो बी कितना भरेगा, बी ए के ट्वाइस, यानी बी कितना भरेगा, दो लीटर। कितने, एक घंटे में, ठीक है। और सी क्या है, बी के डबल है, तो सी क्या करेगा, सी कितना भरेगा, सी भरेगा बी के डबल, यानी दो का डबल कितना होता है, चार लीटर पर आवर। ओके, ठीक है। अब आपको यहाँ पे निकालना है कि ए को कितना टाइम लगेगा। अभी ए का कैपेसिटी एक, एक घंटे में एक लीटर डालता है, लेकिन आपको यहाँ पे total capacity of tank, of tank ये पता नहीं है, तो आप कैसे करोगे कि तीनों मिलके एक घंटे में कितना पानी डाल रहे, A plus B plus C कितना डाल रहे हैं, एक दो और चार, तो ये कितना हो गया, सात लीटर पर आवर। तो टोटल कैपेसिटी टैंक का कितना होगा, सात लीटर एक घंटे में डालते हैं, और टोटल टंकी कितने घंटे में भर रहे हैं, पाँच घंटों में, तो टोटल पानी कितना होगा टंकी में, सेवन इंटू फाइव, यानी कि पैंतीस लीटर। ठीक है, आपको किसका कैपेसिटी पूछा है, ए का, तो यहाँ पे हम निकालेंगे time required for A. A को कितना टाइम लगेगा, ए को कितना टाइम लगेगा, ए को टोटल पानी अगर अकेला भरेगा तो ए को पूरे टंकी में कितना पानी डालना पड़ेगा, पैंतीस, राइट। लेकिन ए का अकेले का कैपेसिटी कितना है, ए अकेला एक घंटे में बस एक लीटर डालता है, तो पैंतीस लीटर डालने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा, वो कैसे निकालोगे आप, thirty five divided by one, तो उसको लगेगा थर्टी फाइव आवर्स, पैंतीस घंटा लगेगा, ऑप्शन सी। ओके फाइन। अभी आप देखिए सेम है, सेम है, आपको क्या करना है कि bucket P has thrice capacity as bucket Q, मतलब पी तीन गुना कैपेसिटी है, किससे, क्यू से, मतलब क्यू अगर एक लीटर पानी डालेगा तो पी कितना डालेगा, तीन लीटर। तो आपको आगे क्या, it takes sixty turns for bucket P to fill empty drum.
खाली ड्रम अकेला पी भरेगा तो उसको 60 टर्न्स, 60 टर्न्स मतलब उसको क्या करना पड़ेगा, 60 बार पी बकेट पी से पानी डालना पड़ेगा, 60 टर्न, ठीक है। तब जाके वो जो खाली ड्रम होगा वो पूरा भरेगा, ठीक है। आगे दिया है how many turns it will take for both P and Q having each turn together to fill the empty drum. तो आपको इस क्वेश्चन में इन शॉर्ट ये पूछा है कि अगर P और Q से हम एक साथ पानी डालेंगे उसमें, है ना, तो कितना यहाँ पे पानी लगेगा, यहाँ पे कितना इन दोनों का टर्न होगा, मतलब कितने ऐसे P और Q एक बार इनके बकेट्स होंगे मिलके, ठीक है। इसको आप कर सकते हो। यहाँ पे क्या पूछा है कि एक मान लीजिए, ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या दिया, एक बड़ी टंकी, एक ड्रम है, ड्रम यानी एक टंकी समझिए, ठीक है। तो इसमें आपको भरना है और यहाँ पे दो बकेट है और ये बकेट का रिलेशन क्या है, बी का कैपेसिटी क्या है, तीन गुना है, किससे, क्यू से। मतलब बकेट आपकी यहाँ पे एक बकेट है छोटी वाली, मान लीजिए ये आपकी ऐसी बकेट है, ठीक है, इसका नाम है पी और इसकी कैपेसिटी क्या है, तीन गुना है, किससे, क्यू से। तो क्यू थोड़ा इसका साइज क्या होगा, क्यू का छोटा होगा, राइट। तो मान लीजिए ये ऐसी बकेट है, ये है क्यू और पी की कैपेसिटी क्या है, तीन गुना है, मतलब एक लीटर क्यू डालेगा तो पी कितना डालेगा, तीन लीटर पानी इसमें बैठेगा। तो अगर और पूरी टंकी भरने के लिए अगर अकेला पी डालेगा, मतलब अकेले एक ही बकेट से इसमें पानी डालेंगे, तो ऐसे कितने बकेट पानी लगेगा यहाँ पे, साठ बकेट पानी लगेगा। तो ये क्यों दिया है आपको, ये जो स्टेटमेंट दिया है इससे आपको इस टंकी में, इस ड्रम में टोटल कितना पानी बैठेगा वो निकालने के लिए यहाँ पे दिया है, मतलब इससे आप टोटल कैपेसिटी निकाल सकते हो, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन में क्या है पूछा है, तो अभी अगर अकेला एक पी बकेट से भरेगा तो ऐसे कितने बकेट डाले लगेंगे उसको, साठ बकेट पानी लगेगा, ऐसे साठ बकेट ऐसा डालना पड़ेगा, है ना। तो आपको क्वेश्चन में पूछा है कि हम दोनों से पानी भरे और एक साथ, मतलब पहला ट्रिप होगा तो पी और क्यू मिलके डालेगा, तो ये पी भी जाएगा और क्यू भी जाएगा, तो ये हो गया एक टर्न। फिर दूसरा होगा, फिर बाद में पी और क्यू भी डालेगा, तो ये हो गया इसका दूसरा टर्न। मतलब ऐसा कितना टाइम्स दोनों को पी और क्यू दोनों बकेट से इसमें पानी डालना पड़ेगा। तो आपके ऑप्शन है तीस बार दोनों को डालना पड़ेगा भर के यहाँ पे पी और क्यू बकेट से, चालीस बार, पैंतालीस और नब्बे। आप समझ में आया क्वेश्चन? ये तो आपको क्लियर है कि पी की कैपेसिटी क्या है, तीन गुना है, किससे, क्यू से। इसका मतलब क्या है कि अगर पी एक लीटर, सॉरी क्यू अगर एक लीटर पानी डालेगा तो उसने समय में क्यू पी कितना डालेगा, तीन लीटर, क्योंकि उसकी कैपेसिटी तीन गुना है।
ठीक है, तो आपको ये तो पता चल गया कि P का कैपेसिटी Q के तीन गुना है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे अगर मैं Q लिखूं, यहाँ पे P लिखूं, अगर Q एक बकेट में एक लीटर पानी डालता है, ठीक है, है ना, पर टन एक बकेट में, ठीक है, पर टन, तो उतने समय में P कितना डालेगा, तीन लीटर पानी डालेगा एक टन में। मतलब इसकी कैपेसिटी P की है तीन लीटर और Q की है एक लीटर, ठीक है। अब आपको ये निकालना है कि ड्रम की कैपेसिटी कितनी है, तो ड्रम की कैपेसिटी इसकी कितनी होगी, तो पूरा ड्रम भरना है तो Q को मतलब इस बकेट से अगर भरना है अकेले P से, तो कितने बकेट लगेंगे ऐसा पानी, साठ लीटर। तो वो उससे यूज करके हम बकेट इस ड्रम की कैपेसिटी कैसे निकालेंगे, एक बकेट में पानी जाता है तीन लीटर, तो साठ बकेट में कितना जाएगा, ये जाएगा 180 लीटर, बराबर। तो आपको क्या पूछा था कि P और Q को कितना टर्न लगेगा, कितने बार P और Q को दोनों को टर्न लेना पड़ेगा एक बार, मतलब कितना P और Q का एक ऐसा डालना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हम टोटल टर्न निकालेंगे, ठीक है। टोटल टर्न कैसे निकालोगे आप, टोटल पानी डालना है 180 लीटर और एक टन में P और Q मिलके कितना डालते हैं, P और Q मिलके यहाँ पे कितना डालेंगे, P plus Q कितना डालेंगे, P डालता है तीन और Q डालता है, सॉरी Q डालता है तीन और P डालता है एक। ओ my God, क्या बोल रहा हूं मैं। तो P आपका डालेगा तीन लीटर और Q डालेगा एक लीटर, तो दोनों मिलके एक टन में कितना डाल रहे हैं, चार लीटर पर टन। तो अगर एक टन में चार लीटर डाल रहे हैं तो 180 डालने के लिए कितना टाइम लगेगा, कैसे निकालोगे, यहाँ पे इसको आप करोगे तो ये आएगा 45 टर्न्स, पैंतालीस। समझ में आया आपको फ्रेंड्स, इसमें किसी को डाउट है इस क्वेश्चन में? सेम है, कैपेसिटी है, P का तीन गुना है Q से, तो Q अगर एक लीटर डालेगा तो P तीन लीटर देगा, ठीक है। तो दोनों मिलके एक टन में कितना डाल रहे हैं, एक बारी में कितना डालेंगे, टर्न यानी उनकी जो बारी आती है, ठीक है, नंबर आता है, तो एक बारी में कितना डालेंगे, दोनों एक एक बकेट डालेगा तो पानी कितना डालेगा, चार लीटर। आपको पहले टोटल ड्रम का कैपेसिटी निकालना पड़ेगा। तो मान लीजिए आपको यहाँ पे दिया है कि अकेला बकेट P से हम इसमें पानी डालेंगे तो ऐसे कितने बकेट पानी लगेगा, साठ। तो आपको ड्रम की कैपेसिटी निकालनी है, तो कैसे निकालोगे, एक लीटर एक बकेट जब जाता है ड्रम के अंदर तो तीन लीटर पानी डालता है, है ना। ऐसे कितने बकेट लग रहे हैं आपको, साठ, तो यानी टोटल पानी कितना लगेगा, हंड्रेड एंड एटी, बराबर।
तो ऐसे टोटल कितने टर्न लगेंगे? 180 बाय फोर, तो ये कितना आएगा? 45 टर्न्स, ठीक है। मतलब ऐसा 45 बार दोनों से पानी डालना पड़ेगा तब जाके ये ड्रम आपका भरेगा, ठीक है। जैसे हम टाइम एंड वर्क में किया करते थे ना कि स्टार्ट दोनों ए और बी मिलके काम स्टार्ट करते हैं, फिर मान लीजिए 5 दिनों बाद क्या होता है, इसमें से बी भाग जाता है, फिर ये जो बचा हुआ काम है यहाँ से लेकर यहाँ से, ये अकेला कौन करता है? बी, सॉरी ए करता है। तो आपको पूछा जाता है कि ए को बचा हुआ काम करने के लिए कितना टाइम लगेगा। तो सेम क्वेश्चन, मान लीजिए कि दो टंकी है, आ, एक टैप, आ, दो टैप है सॉरी, ए और दूसरा है बी, ओके। तो, तो दोनों मिलके आपको दिया जाएगा कि ये 12 मिनट में भरेगा, ये 15 मिनट में। तो आपको क्या जाएगा, दोनों 3 मिनट के लिए, 3 मिनट के लिए दोनों चालू रहेंगे ए और बी। 3 मिनट के बाद आपका ए बंद कर दिया जाएगा, यानी इससे अभी पानी जाएगा नहीं 3 मिनट बाद। तो 3 मिनट तक सपोज दोनों ने मिलकर यहाँ तक भर लिया, अभी बचा कितना है यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये अकेला कौन भरेगा? अकेला ए भरेगा। तो आपको क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि जो बचा हुआ पानी है ये अकेला ए अगर भरेगा तो ये कितने टाइम में भरेगा, इस टाइप के क्वेश्चन आपको आएँगे, ठीक है। तो ये सेम उस टाइप का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिए। Two pipes A and B can fill a tank in 12 minutes and 15 minutes respectively. तो यहाँ पे दो Pipe है ए और बी, ए अकेला भरेगा तो इसको 12 मिनट में इस टंकी को भरता है, ठीक है, और बी भरेगा तो 15 मिनट में भरता है, ऐसा आपको कहा है, ठीक है। फिर आपको दिया है if the both taps are open simultaneously, दोनों को एक साथ स्टार्ट किया, साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ चालू करना, ठीक है। फिर आगे दिया है कि tap A is close after 3 minute, मतलब इसमें से जब दोनों चालू किए थे एक साथ, बट 3 मिनट बाद ए को बंद कर दिया, फिर अभी चालू कौन रहेगा, सिर्फ आपका बी। तो आपको पूछा है then how much more time it will take to fill the tank by tap B, तो और कितना टाइम ज्यादा लगेगा बी को उस टंकी को भरने के लिए, ठीक है। अभी इसको प्रॉब्लम को अगर मैं आपको बताऊँ यहाँ पे एक इलुस्ट्रेट करके, तो यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ये है आपका Pipe ए और ये है Pipe बी, दोनों से अभी पानी आ रहा है, फिर दोनों को एक साथ स्टार्ट किया।
फिर ए और बी मिलके इसमें कुछ तो भी पानी डालेंगे, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, ये ए और बी कितने मिनट के लिए चालू रहेंगे? सिर्फ तीन मिनट के लिए। तीन मिनट के बाद आपका यहाँ पे क्या हो रहा है, टैप ए क्या हो रहा है, इज क्लोज, मतलब ए इसमें से हट जाएगा। तो अभी बचेगा कौन? सिर्फ बी बचेगा। तो इस तीन मिनट में दोनों मिलके ये जो टोटल कैपेसिटी होगा इसका कुछ तो भी पार्ट ये दोनों मिलके पानी भरेंगे। मान लीजिए दोनों ने मिलके यहाँ तक पानी भर दिया, ये ए और बी का काम है। अब अकेला कितना बाकी भरना बाकी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसको कौन भरेगा? अभी ए तो भाग गया, तो इसको अकेला कौन भरेगा? सिर्फ बी। तो आपको पूछा जाएगा कि ये जो पार्ट है इतना भरने के लिए बी को कितना टाइम लगेगा। इसका मेथड क्या है, दोनों का यहाँ पे निकाल लो और यहाँ पे इनका एलसीएम निकाल लो, तो ये कितना आएगा, सिक्सटी। तो ये क्या हो गया, इस टंकी का कैपेसिटी, मतलब इस टंकी में टोटल साठ लीटर पानी बैठता है। अब एक मिनट में बी की ए कितना भरेगा, ये भरेगा सिक्सटी बाय ट्वेल्व, तो ये कितना आएगा, सिक्सटी बाय ट्वेल्व आप करोगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा पाँच लीटर पानी पर मिनट में। तो ए क्या करेगा, पाँच लीटर पानी इस टंकी में एक मिनट में डालेगा। बी कितना डालेगा, बी कैसे निकालोगे, सिक्सटी बाय फिफ्टीन कीजिए, तो ये भरेगा चार लीटर पर मिनट, ठीक है। दोनों मिलके काम करेंगे तो दोनों मतलब ए और बी एक मिनट में कितना पानी डालेंगे, नौ मिनट, सॉरी नौ लीटर एक मिनट में डालेंगे, है ना, नौ लीटर एक मिनट में डालेंगे, ठीक है। एक मिनट में पानी कितना जाएगा, नौ लीटर। तो अब यहाँ पे हम निकालते हैं कि ये जो दोनों चालू थे वो कितने मिनट तक के थे, सिर्फ तीन मिनट तक। तो तीन मिनट में इन्होंने कितना पानी डाला होगा, तो यहाँ पे निकालता हूँ, water fill by A and B, A और बी ने कितना पानी डाला है, तो एक मिनट में नौ लीटर डालते हैं, तो टोटल दोनों कितने समय के लिए चालू थे, तीन मिनट के लिए। तो तीन मिनट में कितना डालेगा ये, सत्ताईस लीटर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, आप देखिए आपका टोटल कैपेसिटी कितना है, साठ लीटर का, बराबर। साठ लीटर में से दोनों ने मिलके कितना भर गया, सत्ताईस लीटर। अभी बाकी कितना होगा, अभी यहाँ पे रिमेनिंग टैंक कितना है, एम्प्टी टैंक कितना है, और कितना पानी डालना पड़ेगा वाटर भरने के लिए इसमें।
वाटर कितना लगेगा अब, वाटर और कितना लगेगा require to fill the tank, पानी भरने के लिए कितना लगेगा, अभी पूरी टंकी भरने के लिए कितना पानी लगेगा, टोटल भरना है 60 लीटर तब जाके टंकी भरेगी, लेकिन उसमें से दोनों ने मिलके 27 भर दिया है, तो अभी कितना भरना बाकी है, 33 लीटर्स, इतना पानी डालना है। अभी ए तो भाग गया, अभी कौन भरेगा, ये अकेला भरेगा 33 लीटर, कौन, बी। तो आपको पूछा है कि ये बी को भरने के लिए कितना टाइम लगेगा, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं time required for B, total भरना है बी, बी को 33 लीटर और एक मिनट में बी भरता है 4 लीटर, तो यहाँ पे क्या आएगा 33 बाय 4, तो फोर एट जा थर्टी टू, एक बचेगा और ये ऐसा बनेगा। और तो यहाँ पे क्या होगा 8 मिनट एंड अगला जो मिनट होगा उसका 1/4। तो आप यहाँ पे देखिए 1/4 मतलब एक मिनट कितना होता है, एक मिनट का कितना होता है 60 सेकंड, तो 60 सेकंड का 1/4 मतलब कितना होगा 15 सेकंड्स। तो यहाँ पे आपको क्या लगेगा, ये टाइम होगा 8 मिनट एंड 15 सेकंड्स। तो आपका आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन डी। अभी मुझे पता है कि आपको थोड़ा ये डिफिकल्ट गया होगा समझने में। कितने लोगों को समझ में आया, किसी को समझ में नहीं आया प्लीज बताइए। I will try to repeat it. बस सिंपल है, इसमें क्या है, जो हम टाइम एंड वर्क में करते थे ना कि दोनों मिलके 5 दिन काम करते हैं, 5 दिन के बाद बी छोड़ के जाता है, फिर बचा हुआ काम अकेला ए करता है। तो सेम, सेम टाइप का लॉजिक है इसमें। किसी को समझ में नहीं आया ऐसा कोई है इसमें फ्रेंड्स, प्लीज बताइए। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अभी ये सेम क्वेश्चन है, इसको ट्राई कीजिए आप। क्या है, 2 pipes A and B, ठीक है, A and B can fill a tank in 15 minutes and 20 minute respectively. Both pipes are open together but after 4 minute, तो दोनों को साथ में चालू किया बट 4 मिनट बाद pipe A is turn off, तो दोनों में से ए को 4 मिनट बाद बंद कर दिया। फिर आपको पूछा है what is the total time required to fill the tank, तो टोटल टाइम कितना लगेगा टंकी भरने के लिए। अब यहाँ पे टोटल टाइम पूछा है, अकेला बी को नहीं पूछा है, टोटल टाइम मतलब ए का दोनों का टाइम मिला के कितना होगा। तो यहाँ पे क्या है, ए और बी है, ठीक है, तो ए अकेला इस टंकी को भरता है 15 मिनट में, बी भरता है 20 मिनट में, दोनों का एलसीएम कितना आएगा 60। तो एक मिनट में कितना भरेगा ए, ये भरेगा 4 लीटर पर मिनट। बी कितना भरेगा? ये भरेगा आपका तीन लीटर पर मिनट बी। ठीक है, दोनों मिलके एक मिनट में कितना भरते? ए और बी दोनों मिलके कितना भरते हैं? सेवन लीटर पर मिनट। ठीक है, अभी दोनों ने क्या किया है? टोटल पानी आपको टंकी में कितना डालना है? साठ लीटर। दोनों मिलके एक मिनट में कितना भर रहे हैं? साठ लीटर। और ये दोनों कितने कितने समय के लिए ओपन थे? चार मिनट के लिए। तो अगर आपको डायग्राम में देखना है तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से Pipe ए है, ये इधर से पानी, और ये बी है आपका, ये इधर से पानी डाल रहा है। तो दोनों मिलके ए और बी क्या थे? सिर्फ चार मिनट के लिए ओपन थे। तो ये चार मिनट में इसमें से कुछ तो भी पार्ट सपोज यहाँ तक इन दोनों ने ए और बी में भर दिया, और टोटल पानी आपको यहाँ पे कितना बिठाना है? साठ लीटर, तब जाके टंकी फुल होगा। तो ये फिर इतना काम यहाँ तक कि, कितने मिनट में होता है? चार मिनट में, बराबर। उसके बाद यहाँ से कौन आपका जो ए Pipe है ये आपका बंद हो जाता है, फिर अकेला पानी कहाँ से आएगा? सिर्फ बी से आएगा। और बी को कितना पानी भरना है? यहाँ से लेकर यहाँ तक, है ना। तो आपको पूछा है कि बी को कितना टाइम लगेगा। अभी आपको यहाँ पे देखना है कि water fill by A and B, दोनों ने मिलके कितना पानी भर दिया होगा। दोनों मिलके एक मिनट में सात लीटर भरते हैं, और दोनों कितना दिन, कितना समय चालू थे? चार मिनट। तो एक मिनट में सात लीटर भर रहे तो चार मिनट में कितना भरेंगे? तो ये भरेंगे अट्ठाईस लीटर। तो साठ में से अट्ठाईस भर गया। अभी यहाँ पे कितना बाकी होगा? तो ये होगा आपका सिक्सटी माइनस ट्वेंटी एट, तो ये कितना होगा आपका? थर्टी टू लीटर यहाँ पे बैठना है। मतलब यहाँ पे देखिए आप, इसको मैं आपको यहाँ पे फिर से समझाता हूँ, ठीक है। टोटल टंकी का कैपेसिटी है साठ लीटर, साठ में से दोनों ने मिलके अट्ठाईस लीटर भर दिया, मतलब यहाँ तक पानी उसका अट्ठाईस लीटर बैठ गया। अभी कितना होगा ये? तो ये बचा हुआ कितना होगा? सिक्सटी माइनस ट्वेंटी एट, कितना आएगा? ये आएगा थर्टी टू, ठीक है। अब ये थर्टी टू लीटर अकेला कौन भरेगा? ये सिर्फ अकेला बी भरेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे रिक्वायर, अभी यहाँ पे क्या निकालेंगे हम कि time required for B to fill रिमेनिंग टैंक। तो अभी पानी और कितना भरना है इसको? 32 लीटर। और एक मिनट में बी कितना भरता है? 3 लीटर, बराबर। तो इसको टाइम कितना लगेगा? ये लगेगा 10 मिनट और ये ऊपर का टू बाई थ्री ये होगा आपका सेकंड, है ना। तो इतना टाइम उसको लगेगा। इसको मैं सेकंड में लिखूं तो 10 मिनट हो जाएगा और टू बाई थ्री मतलब ये हो जाएगा आपका 40 सेकंड। तो ये तो ऑप्शन यहाँ पे कहीं पे भी नहीं है 10 मिनट और 40 सेकंड फ्रेंड्स। लेकिन आपको क्वेश्चन में क्या पूछा था? टोटल टाइम पूछा था। तो टोटल टाइम कितना होगा? ये टाइम जो है ये सिर्फ अकेला बी का है यहाँ पे भरने के लिए, इतना टंकी भरने के लिए, लेकिन आपको पूरा है कि टोटल टंकी भरने के लिए कितना टाइम लगेगा। तो टोटल टाइम कितना लगेगा इतना भरने के लिए, यहाँ से यहाँ तक कितना लगा? ये लगा 4 मिनट, और बाकी का भरने के लिए 10 मिनट और, और 40 सेकंड। तो टोटल टाइम कितना लगेगा? 10 और 4, ये हो जाएगा 14 minute and 40 seconds, option D. Okay, simple है, आप इसको एक बार और प्रैक्टिस करोगे तो और क्लियर होगा। ये अगला क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ओके, एक आंसर है ऑप्शन ए। कितना टाइम लगेगा? ओके, क्या दिया है? Two pipes A and B can fill the tank in 15 hours and 20 hours respectively, while third, while the third pipe C can empty the full tank in 25 hours. तो ये दो भरते हैं और ये जो सी है ये खाली करता है। All the three pipes are open in beginning, after 10 hours C is close. फिर 10 घंटों बाद सी को बंद किया। In how much time will the tank be full? तो कितने समय में टैंक फुल होगा? अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा आपको, ए और बी, ए बी सी ये दोनों भर रहे हैं तो ये प्लस ये माइनस आएगा। ये भरता है 15 घंटों में, ठीक है, ये भरता है 20 और ये करता है 25 घंटे में पूरी टंकी को खाली करता है। तो इनका एलसीएम आएगा 300। तो इतना लीटर पानी भरने के लिए इसको 15 घंटे लगते हैं। तो एक घंटे में कितना भरेगा ये? ये भरेगा 20 लीटर पर आवर। ये कितना भरेगा आपका? ये आपका इसको आई गेस 15 लीटर पर आवर बी भरेगा, ठीक है। और ये दोनों प्लस आएँगे और सी क्या करेगा, ये आपका 12 लीटर पर आवर, ये क्या करता है, पानी बाहर निकालता है, तो ये माइनस करेगा, ठीक है, है ना। तो ये कितना हो गया आपका, तो तीनों का एक घंटे का काम A plus B plus C, तो तीनों मिलके एक घंटे में पानी नेट कितना जा रहा है, तो ये आ, कितना जाएगा, ए डालेगा 20 लीटर, बी डालेगा 15 लीटर, और ये जो सी होगा ये आपका ऐड नहीं करेगा, ये आपका माइनस करेगा, है ना, बाहर निकालेगा, मतलब 12। तो ये कितना जाएगा 23, है ना, 15 में से 12 गए 3, 3 और 20 23 लीटर पानी तीनों का नेट रिजल्ट एक आवर में जा रहा है। तो अब after 10 hours C is close, मतलब तीनों pipe A and B and C ये जो थे ये 10 आवर के लिए तीनों ओपन थे, तो टोटल वाटर कितना जाएगा यहाँ पे, water, water by A B and C, ये तीनों मिलके कितना डालेंगे, एक घंटे में डालते हैं 230, तो 10 घंटे में कितना, सॉरी एक घंटे में दोनों मिलके 23 लीटर डालते हैं ना, तो 10 घंटे में कितना डालेंगे, 23 मल्टीप्लाई बाय 10, तो 230 लीटर, है ना, ये डालेंगे। तो रिमेनिंग कितना होगा, रिमेनिंग कितना होगा, टोटल है 300, 300 में से 230 भर गया तो कितना बचेगा, ये बचेगा 70 लीटर, बराबर। अब 10 घंटे बाद क्या हो गया, सी अभी बंद हो गया, मतलब सी अभी क्या होगा, 10 घंटे बाद बंद होगा, तो रिमेनिंग वाटर कितना है, 70 लीटर। अब ये 70 लीटर कौन भरेगा, सिर्फ ए और बी, बराबर। तो टाइम ए और बी को 70 लीटर भरने के लिए कितना टाइम लगेगा, time for A and B, total पानी भरना है 70 लीटर, और दोनों मिलके ए और बी कितना भरते हैं, ए भरता है 20, बी भरता है 15, तो 70 बाय 35, तो ये कितना आएगा, 2 आवर। तो सिर्फ 2 घंटा नहीं, ये 10 घंटा तो ये तीनों ने काम किया ना, तो यहाँ पे आपको निकालना है टोटल टाइम, पहला 10 घंटा ये तीनों का और ये दोनों का 2 घंटा, तो ये कितना होगा, 12 hours. Okay, option first. Okay, ये अगला क्वेश्चन है।
ठीक है, ये अभी आपका होमवर्क है, सेम टाइप का है, तो इस, इसको आप एज अ होमवर्क करोगे। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए प्लीज। ठीक है, अभी इस टाइप के हमने बहुत देखे, दो तीन, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको एज अ होमवर्क आप सॉल्व कीजिए। ठीक है, अभी इसमें अल्टरनेट Pipe है। ठीक है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ये थोड़ा अलग टाइप का है। Two pipes A and B can fill a tank in 6 hours and 4 hours respectively. If they are open on alternate hours, if pipe A is open first in how many hours the tank shall be full in. तो मान लीजिए एक टंकी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे Pipe ए लगा है जो इसको भरता है, फिर यहाँ पे लगा है Pipe बी। अब अल्टरनेट में, अल्टरनेट आवर में क्या होगा कि पहला एक घंटा ए ओपन होगा, उसके बाद ए बंद होगा, फिर बी चालू होगा। ठीक है, फिर एक घंटा होने के बाद बी बंद होगा, ए चालू होगा। ठीक है, फिर एक घंटा होने के बाद इसको बंद किया जाएगा, ये स्टार्ट होगा। ठीक है, फिर एक घंटा होने के बाद ये बंद होगा, ये स्टार्ट होगा। ऐसा कब तक चलेगा? जब तक ये टंकी आपका भर नहीं जाता। ठीक है, अब इस लेवल के प्रॉब्लम हम देखते हैं। तो पहले इसमें दोनों में स्टार्ट कौन सा हो रहा है? ए। तो पहले हम देखते हैं कि एक आवर में ये कितना भरता है। इसको अकेला भरेगा तो छह घंटा लगता है, बी अकेला भरेगा तो चार घंटा लगता है। ठीक है, दोनों का एलसीएम कितना आता है? बारह लीटर। ठीक है, तो एक घंटे में ए कितना भरेगा? ए भरेगा आपका दो लीटर पर आवर, बी कितना भरेगा? तीन लीटर पर आवर। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ओरल प्रॉब्लम है कि पहला आवर चालू हुआ, अभी स्टार्ट कौन होगा? ए। तो ए स्टार्ट होगा, ए का नंबर आएगा। एक घंटे में ए कितना पानी डालता है? दो लीटर। अभी दूसरा आवर चालू होगा, अब कौन आएगा? बी आएगा। ये पानी कितना डालेगा? तीन लीटर, क्योंकि एक, एक घंटे में तीन लीटर जाएगा। अभी एक घंटा हुआ, तीसरा आवर यहाँ पे रहेगा, तो अभी यहाँ पे कौन आएगा? ए। तो ये कितना डालेगा? फिर दो लीटर। चौथा आवर हुआ, अभी कौन डालेगा? बी आएगा, ये कितना डालेगा? तीन। अब कितना पानी गया टोटल? अभी टंकी भरी है क्या? टोटल कैपेसिटी कितने है? बारह, है ना। इस टंकी में टोटल पानी कितना बैठता है? बारह लीटर। अभी कितना पानी गया? दो और तीन पांच, सात और तीन दस, और दो लीटर बाकी है, तो ये फिफ्थ आवर होगा, है ना। अब कौन आएगा? बी होगा, ए आएगा। ए कितना डालेगा? दो लीटर। अब कितना हुआ? पांच और ये पांच दस और ये दो बारह लीटर। तो पांच घंटे में बारह लीटर पानी जाएगा, मतलब टंकी फुल होगी। तो टाइम कितना लगेगा?
ऑप्शन थर्ड ये जाएगा आपका पाँच घंटे में गिवन टंकी फुल हो जाएगी। क्लियर है? ओरल है, इसमें बाकी आपको कुछ करना नहीं है है ना? कि आपको अल्टरनेट का है, अल्टरनेट मतलब कुछ समय के लिए ए काम करेगा, कुछ समय के लिए बी। जब बी कर रहा है तब ए नहीं करेगा, जब ए कर रहा है तब बी नहीं कर रहा है, उसको ही अल्टरनेट कहा जाता है। ठीक है? तो दोनों आपको यहाँ पे क्या दिया है, एक घंटे में ए आपका दो लीटर पानी डालता है, बी तीन लीटर। तो हमने ए से स्टार्ट किया, ए इज ओपन फर्स्ट यहाँ पे आपको दिया है, तो एक घंटे में ये दो लीटर डालेगा, फिर ए एक घंटे बाद बंद होगा, फिर बी आएगा, ये तीन लीटर पानी डालेगा, एक घंटा हो गया, फिर तीसरा घंटा लगेगा, फिर ए का ए आएगा, फिर ये खत्म होगा, फिर बंद होगा, फिर बी आएगा, फिर अगेन अगर टंकी खाली है फिर ए का टाइम आएगा। तो ऐसा कब तक चलेगा? जब तक आपकी टंकी फुल नहीं होती। ठीक है, तो ऐसे पाँच आवर लगेंगे तब जाके ये पूरी टंकी भर जाएगी। ओके फ्रेंड्स, आई होप कि ये क्लियर होगा आपका। ये लास्ट क्वेश्चन है इसका, और ये लीक पे है ना, ये क्वेश्चन आपका लीक पे है कि आपका टंकी लीक पे क्वेश्चन है, मतलब यहाँ पे क्या होगा कि टंकी को कहीं लीकेज होता है तो पानी बहता रहता है उससे, है ना, आप पानी डाल रहे हो और लीकेज कहीं से Pipe अगर फूटा है वगैरह तो लीकेज होता है। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया है कि a cistern is normally filled in eight hours but it takes another two hours longer to fill because of leak in its bottom. If cistern is full the leak will empty it in. ठीक है, तो इसमें क्या दिया है, एक टंकी है उसको कि नॉर्मली एक Pipe आठ घंटे में भर देता है, बट अब क्या हो रहा है कि उसको दो घंटा लॉन्गर लग रहा है, मतलब ज्यादा लग रहा है। क्यों? क्योंकि उसके बॉटम में, उसके नीचे एक लीकेज है, उसके पानी हमेशा बहता रहता है, उसके वजह से दो घंटा ज्यादा लग रहा है। मतलब पहले आठ घंटा लगता था, अभी लीक की वजह से दो घंटा ज्यादा लग रहा है, मतलब अभी कितना लगेगा, दस घंटा लगेगा, बराबर। तो आपको पूछा है कि अगर टंकी भरी हुई हो तो उस भरी हुई टंकी को लीक कितने घंटे में खाली करेगा। तो यहाँ पे आपको देखना है, यहाँ से पानी आ रहा है, ये Pipe ए है, ये पानी डालेगा, नीचे ये पे कहीं से तो भी ऐसा पानी आपका लीकेज होता रहता है ट्वेंटी फोर आवर्स, तो ये आपका लीकेज है यहाँ पे। ठीक है, तो पानी जब तक चालू है पानी भरता रहेगा और मोटर बंद हो गई तो ये पानी नहीं आएगा, बट टंकी भरी हुई है बट लीकेज है यहाँ पे तो पानी बहता रहेगा कब तक, जब तक आपकी टंकी खाली नहीं हो जाती। तो इसको कैसे करें, देखिए मान लीजिए ये Pipe ए है, ये क्या करता है, इसको आठ घंटे में भर देता है, बराबर। बट अब क्या हो रहा है, इसमें Pipe ए का भी काम चल रहा है और जो लीकेज है, एल फॉर लीकेज ले रहा हो, ये दोनों है, इसके वजह से पानी भरने के लिए दो घंटा ज्यादा, मतलब आठ घंटा और दो घंटा, मतलब कितना लग रहा है, दस घंटा लग रहा है, बराबर।
राइट। अब दोनों का एलसीएम लेंगे, आठ और दस का एलसीएम कितना आएगा? ये आएगा चालीस। मतलब इस टंकी की कैपेसिटी कितना है? चालीस लीटर इसमें टोटल पानी बैठता है। अभी चालीस लीटर जब लीक नहीं है तब Pipe ए को भरने के लिए कितना टाइम लगता है? आठ घंटा। तो वन आवर में Pipe ए जब वहाँ पे लीकेज नहीं है तो कितना पानी डालेगा? ये डालेगा आपका कितना? पाँच लीटर पानी डालेगा, eight, eight forty by eight, ठीक है। और जब लीकेज है तब कितना पानी जा रहा है एक घंटे में? जब लीकेज है तब पानी कितना जा रहा है? तो फोर्टी बाय टेन कीजिए तो कितना जा रहा है? सिर्फ चार लीटर पानी जा रहा है। तो पानी जब लीकेज है तब कम जा रहा है और जब लीकेज नहीं है तब ज्यादा जा रहा है। तो कितना गैप कितना है यहाँ पे? यहाँ पे डिफरेंस है, डिफरेंस कितना है? एक लीटर का डिफरेंस है। और ये एक लीटर पानी कम क्यों जा रहा है? क्योंकि एक घंटे में एक लीटर पानी आपका जो लीकेज है वो बाहर फेंक रहा है। मतलब आपका लीकेज का कैपेसिटी कितना है? लीकेज का आपका कैपेसिटी कितना है? लीकेज क्या करता है आपका? जो आपका एल फॉर लीकेज है ये क्या करता है? एक लीटर पानी एक घंटे में बाहर बहा देता है, है ना। तो आपको यहाँ पे पूछा है कि अगर टंकी भरी हुई है तो उसको पूरा खाली करने में लीकेज को कितना टाइम लगेगा। तो टोटल टाइम कैसे निकालेंगे आप? टोटल टंकी की कैपेसिटी है चालीस और एक घंटे में ये कितना खाली करता है? एक लीटर। तो चालीस लीटर खाली करने के लिए कितना टाइम लगेगा? फोर्टी बाय वन, तो ये कितना आएगा? Forty hours, option D. Sorry यहाँ पे मैंने डबल नंबर दे दिया, इसको कैंसिल कीजिए, तो ये चालीस घंटा लगेगा इसको। तो इसमें हमने क्या किया कि दोनों को हमने एज्यूम किया कि बिना लीकेज का है तो इसको आठ घंटा लगता है, इसका मतलब चालीस लीटर पानी भरने के लिए इसको आठ घंटा लगता है, है ना। तो एक घंटे में कितना पानी डाल रहा है ये? पांच लीटर डाल रहा है। क्यों डाल रहा है? कि यहाँ पे लीकेज नहीं है। और जब लीकेज है तब इसको दो घंटा ज्यादा लगता है, मतलब दस घंटे में भरता है, तो एक घंटे में कितना भरेगा? ये सिर्फ चार लीटर पानी डाल रहा है। मतलब जब लीकेज नहीं है तब पांच जा रहा है और जब लीकेज है चार जा रहा है, मतलब एक लीटर कम क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे लीकेज है। तो लीकेज का कैपेसिटी कितना है आपका? फाइव माइनस फोर, ये एक कैसे आया? फाइव माइनस फोर, ये क्या आएगा? वन लीटर पर आवर। तो ये कौन बाहर बहा देता है? ये लीकेज। तो आपको क्वेश्चन में पूछा था कि पूरा टंकी अगर भरा हुआ है, फुल है, तो उसको खाली करने के लिए इस लीकेज को कितना टाइम लगेगा? तो उसको टाइम कितना लगेगा? टोटल कैपेसिटी है फोर्टी और एक घंटे में एक लीटर बहा देता है, तो कितना टाइम लग रहा है? चालीस घंटा, ऑप्शन डी।
आई होप कि ये क्लियर होगा। और ये लीकेज वाले क्वेश्चन आपके बहुत आते हैं, ठीक है, तो इसको अच्छे से कीजिए। लीकेज के क्वेश्चन आपको कई सारे एसएससी के एग्जाम में मिलेंगे और अदर एग्जाम में मिलेंगे। प्लीज आपको एक बार गूगल से देख लीजिएगा। तो आई गेस ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। तो आई होप कि जो आज हमने सीखा है आप लोगों को समझ में आया होगा। इस, इस टॉपिक में आई होप कि कम से कम आपको दिक्कतें आ रही होगी अगर आपने टाइम एंड वर्क अच्छे से किया है तो, अदरवाइज थोड़ा आपको डिफिकल्टी जाएगा। तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा, सजेस्ट करता हूँ कि टाइम एंड वर्क के जो हमने जो सेशन लिया है उसको एक बार आप रिवाइज करिए। जो कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहा है उसको ट्राई कीजिए कि आप इसको बार बार देखें और समझें। अगर उसमें भी समझ नहीं आ रहा है तो यूट्यूब का हेल्प लीजिए, गूगल करिए, बट आपके कंसेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, नहीं तो ये आपका कंफ्यूजन बढ़ता जाएगा जैसा एक एक टॉपिक आएगा, ठीक है। और मैथ को थोड़ा जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता कि मैं अच्छे से कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ, तब तक आप इसको अटेम्प्ट करते रहिए, ठीक है। आप जैसे ही इसको छोड़ दोगे आप भूल जाओगे, ठीक है। मैथ में शॉर्टकट नहीं है कोई, आप जब तक प्रैक्टिस करोगे आपके कंसेप्ट अच्छे रहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। सो आई होप कि जो आज हमने डिस्कस किया है आपको क्लियर होगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू सो मच। जय भीम।